Welcome to fabric works. आज की वीडियो बहुत ही स्पेशल होने वाली है, स्पेशली बिगनर्स के लिए। आपको ये डिज़ाइन देख के भले ही थोड़ा डिफ़िकल्ट लग रही होगी, लेकिन ये है नहीं, इसका स्ट्रोक बहुत इजी है और ये बहुत खूबसूरत है। तो हमें क्या चाहिए, चलिए शुरू करते हैं। स्टेप वन में आप लीव ग्रीन लाइट आप ऊपर से लगाएंगी और उसके बाद डार्क ग्रीन नीचे से, लीव के नीचे वाले पार्ट से, और फिर इसको ब्लेंड कर लेंगे। और उसको फिनिशिंग देने के लिए मैं थोड़ा सा डार्क कलर नीचे से लगाऊंगी। जो आपकी ब्रश में कलर रह गया है वो दूसरी लीफ पे लगा दीजिए नीचे की साइड, और फिर आप इसको अच्छे से ब्लेंड करेंगे। और लाइट ग्रीन कलर लेके हम ऊपर से फिर से वैसे ही लगाएंगे इस तरह से। इस स्ट्रोक की सबसे स्पेशल बात यह है कि ये एक दो स्ट्रोक में ही कंप्लीट हो जाती है और बहुत खूबसूरत भी लगती है, जैसे कि आप देख रहे हैं वीडियो में। आपको इस तरह से बनाना है। ये लीफ सबसे नीचे वाली है, इसलिए हम इसके आगे वाले साइड पे डार्क कलर लगाएंगे और ऊपर से हम इसके लाइट ग्रीन लगाएंगे और उसको ब्लेंड कर लेंगे उसी तरह से। देखिए मैंने क्लोज शॉट दिखाया आपको। उसके बाद हम सारा जो फ्लावर का और कली का ग्रीन वाला पार्ट है और डंठल है उसको ग्रीन कर लेंगे, ताकि हम एक बार में ग्रीन वाला काम फिनिश कर लें तो फिर हम फ्लावर स्टार्ट करेंगे। मैंने ये स्टेप फास्ट फॉरवर्ड में दिखा दिया आपको। अगर आपको उसको देखना है डिटेल तो आप प्लेबैक स्पीड मैनेज कर लें। और ये एक और लीफ है जो मैंने क्लोज शॉट लेके आपको दिखाई है कि किसी को प्रॉब्लम हो तो वो अच्छे से समझ लें। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। वीडियो को लाइक करना ना भूलें, क्योंकि आपका एक लाइक हमारा सोर्स ऑफ मोटिवेशन है। इससे हमें बहुत मोटिवेशन मिलता है और हम अगला वीडियो डालते हैं। और अगर आपको हमारा काम अच्छा लगता है तो इसको अपने फ्रेंड्स और फैमिली में भी शेयर करें, ताकि वो भी ऐसी खूबसूरत डिज़ाइन बना सकें।
आई होप कि आपको लीव का सारा स्ट्रोक समझ आ गया है। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम है तो कमेंट में पूछें या इंस्टाग्राम पे हमें मैसेज करके पूछें, हम आपकी हेल्प करने की पूरी कोशिश करेंगे। आगे की वीडियो मैंने फास्ट फॉरवर्ड पे की है क्योंकि ये टाइम कंज्यूमिंग ज़्यादा हो जाता है। अब हम फ्लावर को पेंट करना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले आप डार्क रेड कलर मिडल में और उसके साइड वाली लीफ पे ऐसे लगा लेंगे। थोड़ा सा आप उसको फैला लें, लेकिन ध्यान से कि वो बाहर ना जाए। फिर साइड की फिनिशिंग को ध्यान में रखते हुए वाइट कलर लगाएंगे और उसको फिर आपस में ब्लेंड करेंगे इस तरह से, जैसे कि वीडियो में आप देख रहे हैं। वही सेम प्रोसेस सारे पेटल्स के साथ हम करेंगे। उसके बाद ब्रश को साफ़ कर लेंगे और मिडिल वाले रेड पार्ट से ऊपर की तरफ स्ट्रोक देंगे इस तरह से, ताकि वो अच्छे से ब्लेंड हो जाए और बहुत प्यारा भी दिखना लगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन दबाएं और अगर आपने अभी तक ये वीडियो लाइक नहीं की है तो एक लाइक करें। ऊपर के तीनों पेटल को पेंट करने के बाद हम नीचे के दोनों करेंगे, लेकिन इसमें अपोजिट प्रोसेस है। आपको पहले वाइट कलर लगाना है और जब आप वाइट लगाएंगे तो ब्रश में पहले से रेड लगे होने की वजह से वो पिंक कलर का दिखेगा। फिर आप नीचे की साइड से रेड कलर लगाएंगे और उसको ब्लेंड कर लेंगे।
इस वाली कली में आपको ब्रश के स्ट्रोक का और फिनिशिंग का ध्यान देना पड़ेगा, बाकी सब तो सेम स्टेप है, लेकिन इसका शेप थोड़ा ऐसा है कि आपको थोड़े ध्यान से करना पड़ेगा। इसके बाद हम थर्ड फ्लावर को पेंट करेंगे, जो कि सेम स्टेप है जैसे कि हमने पहले वाले को किया था। वाह कितना तो प्यारा लग रहा है ये देखने में। तो चलिए जल्दी से लाइक कर दीजिए वीडियो को। रेस्ट ऑफ ऑल स्टेप तो हमको पता ही है। तो चलिए वीडियो को फास्ट फॉरवर्ड पे भगाते हैं। सारे फूल को पेंट करने के बाद हम इसका पॉलन बनाएंगे, मतलब कि पराग जो फ्लावर में होता है बीच में। देखिए मैं एकदम क्लोज शॉट दिखा रही हूँ ताकि आपको आ जाए। ये मैंने ज़ीरो नंबर के ब्रश से बनाया है, देखिए आपको दिख रहा होगा।